तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो Swallowed Star के नेक्स्ट Novel के एपिसोड नंबर 181 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लू फैंग की सेकंड क्लोन वाली बॉडी भी आज बनके तैयार होने वाली है और अभी के दरमियान लू फैंग को पैसे की फिर से कमी सताने लगती है। तो अब फिर हमें बताया जाता है कि लू फैंग का गोल्डन हॉर्न बीस्ट का बॉडी यूनिवर्सल लेवल सेवन पे आ चुका है और वहीं पे क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन वो भी यूनिवर्सल लेवल सिक्स पे आ चुका है। लू फैंग की बॉडी भी स्टार लेवल नाइन पे आ चुकी होती है और यहाँ पे लू फैंग अपनी बॉडी की ट्रेनिंग को स्टॉप करने के लिए रोकता है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ और वो यूनिवर्सल लेवल में आ गया तो फिर वो इस एग्जाम को नहीं दे पाएगा। और अभी के मर्तबा लू फैंग अपनी मैक्सिमम ऑप्टिमाइजेशन को यूज करके अपने गोल्डन हॉर्न बीस्ट को अच्छे से नेचर कर रहा होता और उसे बहुत ही फास्टली कल्टीवेशन करवा रहा होता है। और अभी उसकी पूरी इफिशियंसी 56 टाइम बढ़ गई होती है और इन्हीं तीन सालों में अभी लू फैंग ने 224 ईयर जितना कंपेरेटिवली कर लिया होता है। और अब फिर सीन चेंज कर हमें बताया जाता है क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन की कि यहाँ पे जब दुनिया के अंदर की दुनिया के इंसिडेंट के बाद Lu Feng already universal level two पे आ चुका था, उसकी क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी थी और इसके बाद लू फैंग ने हंड्रेड स्वेलिंग वाटर फ्रूट को भी लिया था, जिसके बाद और भी ज़्यादा वो ग्रो करके यूनिवर्सल लेवल सिक्स पे आ चुकी है। लेकिन यूनिवर्सल लेवल सिक्स से सेवन में आने के लिए क्लाउड कॉन्टेक्ट वाइन को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, जिसके कारण अभी उसका ब्रेक थ्रू नहीं हो पाया है और लू फैंग इसी के बारे में परेशान हो रहा होता है। और फिर हमें सीन चेंज कर एक ट्रायंगुलर ब्लैक यूनिवर्सल शिप को दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फैंग उस शिप में होता है और वो शिप सीधा जाके अर्थ एटमॉस्फेयर को चीरते हुए मार्स की ओर आ जाता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर सोलर सिस्टम मार्स के सरफेस को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो यूनिवर्सल शिप वहाँ पे आके रुक जाता है। हमें रेस्टिंग चैम्बर्स को दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फैंग अपने क्रॉस करके बैठा हुआ होता है और अभी वो अपने कॉन्शियसनेस में इंटरनल वर्ल्ड में गया होता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर लू फैंग के इंटरनल वर्ल्ड को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो इंटरनल पूरा गोल्डन कॉन्टिनेंट पूरे गोल्डन मिस्ट से भरा हुआ होता है। वहाँ पे एक बड़ा सा फ्लैट लैंड होता है, वहाँ पे गोल्डन हॉर्न बीस्ट बैठा हुआ होता है, वो लगभग टेन ली के बराबर होता है। और उसी के बीच में एक गोल्डन एग भी होता है जो कि ओवल गोल्डन एयर होता है मिड एयर में, और यहाँ पे गोल्डन हॉर्न बीस्ट भी उसकी तरफ देख रहा होता है। और अब फिर हमें उस एग को दिखाया जाता है जो कि क्रैक होके ओपन होना शुरू हो चुका था और यहाँ पे उसमें से ब्लैक क्रिस्टल निकलने लगता है और यहाँ पे उस क्रिस्टल में टोटल 10,081 सरफेसेस होती है और उन सारे सरफेसेस पे कॉम्प्लेक्स गोल्डन कार्विंग्स बनी हुई थी और यहाँ पे वो इनकार्विंग्स टोटली फ्यूज होती है क्रिस्टल के साथ और यहाँ पे वो उसकी कोर होती है मोसान क्लैन डेमन की, जो कि होती है लाइफ क्रिस्टल। और तभी वहाँ पे कोई आता है वो एक भी टूट जाता है और अब फिर हमें ब्लैक एनर्जी से भरा हुआ एक जगह दिखाया जाता है जहाँ पे naked yellow skin black short haired man appear होता है, जो कि असल में लू फैंग ही होता है। अभी के दौरान वो नेकेड होता है और वो बिल्कुल ही लू फैंग की तरफ ही दिख रहा होता है। और यहाँ पे वो मार्स सैंड फिल इंटायर लैंड पे खड़ा होता है। और फिर लू फैंग जो कि ड्रेस ब्लैक ड्रेक आर्मर में होता है और वहाँ उसी के सामने एक और लू फैंग होता है जो कि ब्लैक क्लोथ में होता है। और यहाँ पे एक माउंटेन जितना बड़ा गोल्डन हॉर्न बीस्ट होता है। और अभी के दरमियान कहा जाए तो लू फैंग टीन है, ये भी गलत नहीं है। और यहाँ पे लू फैंग कहता है इंटरेस्टिंग और फिर लू फैंग उन दोनों की तरफ देखता है जहाँ पे लू फैंग होता है दो, वहीं पे एक बड़ा सा गोल्डन हॉर्न बीस्ट होता है। और बात करें ट्रू लाइफ कोर की तो वो बहुत ही ज़्यादा इनक्रेडिबल पावरफुल होता है, वो ट्रू बॉडी में अपीयर हो जाता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है इस गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बॉडी, यहाँ तक कि वो मोसा क्लन की बॉडी उनमें भी ट्रू पावर फैल रही होती है। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता है जो गोल्डन हॉर्न बीस्ट में होता है, वो कहता है कि रिटर्न, और हमें गोल्डन हॉर्न बीस्ट को दिखाया जा, जाता है जो कि गायब हो जाता है और वो मार्स के सरफेस पे आ जाता है। और ऐसे ही करके वो डार्क रेड आर्मर लू फैंग और वहीं पे ब्लैक क्लॉथ लू फैंग वो तीनों वहाँ पे सरफेस पे आ चुके होते हैं। और अभी के दरमियान जैसे ही वो तीनों बाहर आते हैं उनके अंदर से जो क्रिस्टल बॉल होती है जो कि उन सब की लाइफ कोर होती है वो भी एक्सटर्नल वर्ल्ड में आ जाती है। उस क्रिस्टल बॉल को दिखाया जाता है जिसपे कि कॉम्प्लेक्स गोल्डन इनकार्विंग्स बनी हुई होती है। तभी सोई वहाँ पे लू फैंग आ जाता है और यहाँ पे अभी एक्सटर्नल वर्ल्ड में उसके लाइफ कोर को छोड़ना बहुत ही हार्मफुल साबित हो सकता है, क्योंकि किसी बंदे ने अगर लू फैंग के उस लाइफ कोर को डिस्ट्रॉय कर दिया तो लू फैंग का खेल खत्म। लेकिन अगर लू फैंग अपने लाइफ कोर को भी बचाए हुए रहा और उसने अपने बॉडी को भी डिस्ट्रॉय कर लिया तो फिर भी वो नहीं मरेगा, इसलिए उसकी लाइफ कोर बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी से भरी हुई होती है। और यहाँ पे वो अभी कभी भी अपने एक्सटर्नल वर्ल्ड में इस लाइफ कोर को नहीं लाता है। और अब फिर यहाँ पे लू फैंग उन दोनों की तरफ देखता है और यहाँ पे और फिर लू फैंग मोसा क्लैन की बॉडी की तरफ देखने लगता है और वहाँ पे वो अपने बॉडी को एक्सचेंज कर लेता है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि लू फैंग की एक एनर्जी फ्लो करके उस टॉल बंडे में आ जाती है जो कि पावरफुल होता है रोंगजुन जैसा। अब यहाँ पे वो चेंज करके फिर से अपने ट्रांसफर कर लेता है उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बॉडी में। और यहाँ पे वो उन सबको चेक करता है जहाँ पे वो सभी फाइन होते हैं। और फिर लू फैंग फिर से उन सबकी बॉडी छोड़ के फिर से अपने अंदर में आ जाता है। और यहाँ पे लू फैंग स्माइल करते हुए कहता है कि इनकी एनर्जी लाइफ फॉर्म तो ये बहुत ही स्पेशल है। वो क्या था कि मोसा क्लैन की एनर्जी लाइफ फॉर्म यहाँ पे वो अपने एक्सटर्नल अपीयरेंस के साथ नहीं मिक्स हुए हैं, ये चेंज हो सकते हैं, अपने आप को भी चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे वो क्या था कि अगर वो चाहे तो बड़े से पहाड़ को भी बन सकते हैं, यहाँ पे वो अपने डिफेंस को भी अपने आप बनाए रख सकते हैं। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि मोसा क्लैन की बॉडी किसी भी शेप में आ सकती है, वो किसी का भी रूप धारण कर सकती है। और यहाँ पे वो कितनी भी बड़े क्यों ना हो जाए, वो अपने डिफेंस को बनाए रखेंगे। और यहाँ पे अभी वो यूनिवर्सल लेवल टू पे था, जिसके कारण उस पर कोई फर्क भी नहीं पड़ने वाला था। और लू फेंग यहाँ पे क्या था कि ये मोसा क्लैन यहाँ पे ये स्ट्रॉन्गेस्ट असैसिनेशन क्लैन है, सो ये इसलिए है। और फिर यहाँ लू फेंग क्या था कि मैं इसके डिफरेंसेस कर पा रहा हूँ, इसके स्पेशल प्रॉपर्टीज जो कि मोसा क्लैन की बॉडी में मौजूद है। वो कहता है कि ये सच में फेवर किए गए हैं स्पेस के द्वारा ही। यहाँ पे लू फेंग थर्ड बॉडी को भी ऑब्टेन करना चाहता था, जो कि इससे बजा स्ट्रॉन्ग हो। और लू फेंग को इस सेकंड बॉडी को ऑब्टेन करने के बाद लू फेंग के पास इसकी नेचुरल एबिलिटी और टैलेंट्स भी आ चुकी होता है मोसा क्लैन के बारे में। और यहाँ पे वो अपने नेचुरल सीक्रेट टेक्निक जिसका नाम क्लोनिंग होता है उसी की मदद से इसको कर पाया था। और अभी के दरमियान मोसा क्लैन बात की जाए इसकी ह्यूमंस और गोल्डन हॉर्न बीस्ट से, तो ये बिल्कुल ही अलग है, क्योंकि ह्यूमंस और गोल्डन हॉर्न बीस्ट ये सभी कैटेगरी में आते हैं जिसमें अंदर फ्लेश और ब्लड लाइफ फॉर्म्स होता है। लेकिन अगर बात करें मोसा क्लैन की तो उनकी एनर्जी लाइफ फॉर्म होती है, लेकिन उनकी कोई सोल होती नहीं है। अगर एक्यूरेटली बात की जाए तो उनकी लाइफ क्रिस्टल ही सोल होती है और यही सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। और इसी कारण मोसा क्लैन को डर नहीं होता है किसी भी स्पीड अटैक का, क्योंकि यहाँ पे उनके पास कोई सोल है ही नहीं जिसके कारण वो इसको डिस्ट्रॉय कर पाएंगे। और इसी कारण उनके पास सोल नहीं है, इसी कारण वो भी स्पीड एनर्जी को नहीं यूज कर पाते हैं। और यहाँ पे जितने भी मोसा क्लैन के फाइटर्स होते हैं वो मेनली फाइटर्स ही होते हैं, ना कि स्पीड ट्रूडर। और यहाँ पे वो कहता है कि इस नेचुरल एबिलिटी क्लोनिंग की मदद से मैं मोसा क्लैन के डेमन के क्लोन को भी क्लोन कर पाया हूँ, इसके लाइफ फोर्स और इसके स्पीड एनर्जी भी इसका मेन टारगेट है। और यहाँ पे वो कहता है कि इस मोसा क्लैन की बॉडी की तो बहुत अच्छी टेक्निक है, यहाँ पे जब अपने टारगेट सोल एनर्जीज को कॉपी कर लेगा तो यहाँ तक कि अनडाइंग बेंगी जो अपने स्पीड एनर्जी को भी पूरी जगह स्कैन कर लेगा, फिर भी वो इसका पता नहीं लगा पाएगा कि ये किसी को कैप्चर किए हुए है। और अब फिर लू फेंग वहाँ पे आ जाता है जहाँ पे लू फेंग उसके पावर को महसूस कर पा रहा था कि ये ट्रांसफॉर्म हो सकता है किसी भी लाइफ फॉर्म में, ये किसी भी काइंड ऑफ लाइफ एनर्जी को कॉपी कर सकता है और वो अपने टारगेट को भी सिलेक्ट कर सकता है, अपनी सारी स्पीड एनर्जी को डिग करके स्कैन भी कर सकता है। और यहाँ पे लू फेंग कहता है कि ये तो बहुत ज़्यादा स्पेशल है, मैं अभी इसकी बॉडी में आया हूँ लेकिन फिर भी मैं स्पेस के रिपल को फील कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो उसकी अर्थ बॉडी होती है, गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बॉडी होते हैं, वो इसको फील नहीं कर पा रहे होते इस स्पेस रिपल को, जो कि एब्सोल्यूट स्पेस होता है। अब यहाँ पे लू फेंग अपने एक टेक्निक को अनलीज करता है जो कि ब्लैक क्रिस्टल, जो कि टेन 1081 सरफेस होता है वो उसके साथ मिलना शुरू हो जाती है और वो वहाँ की यूनिवर्स स्पेस में भी फैलना शुरू कर देती है। और तभी और वहाँ पे तभी लू फैंग जब इस टेक्निक को परफॉर्म करता है तो वहाँ पे सडनली दो लू फैंग आ जाते हैं और ऐसे ही बढ़ते बढ़ते तीन लू फैंग, चार लू फैंग और पांच लू फैंग हो जाते हैं। और ये वैसा ही टेक्निक होता है जैसा कि रोंग जुन ने लू फैंग के सामने उस अरीना फाइट में किया होता कि वो अपनी स्पेस टेक्निक की मदद से अपने डुप्लीकेट को बना सकता है। लू फैंग वो भी अभी यही कर रहा हूँ। हमें जैसा पता है कि मोसा क्लैन की बॉडी सिंपली स्पेस लॉ को फॉलो करती है, इसी कारण वो इतने आसानी से इसको परफॉर्म कर पा रहा था। तो ये देखकर लू फैंग सबको स्टॉप करने के लिए बोलता है और यहाँ पे लू फैंग कहता है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, ये तो मार्वलस है। यहाँ पे वो कहता है कि मोसा क्लैन की बॉडी और इसकी मूवमेंट, इसकी फ्लाइंग, ये ये सारे अनबिलीवेबल है। और यहाँ पे लू फैंग भी शौक होता है और कहता है कि मुझे मुझे एब्सोल्यूट स्पेस के बारे में बहुत कम अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन इन ईयर्स में मैंने एक्चुअली स्पेस ओरिजिन लॉ को टच कर दिया और यहाँ पे मैंने इसको अभी उतना समझा भी नहीं, लेकिन जैसे ही मैं अगर मोसा क्लैन की बात करूँ, इसके बॉडी को यहाँ पे मैंने लिया तो इसकी स्पीड और भी ज़्यादा फास्ट हो गई है और इसकी मूवमेंट का अंदाज़ा कोई भी इंक्रीज नहीं कर सकता है। और यहाँ पे वो कहता है कि मैं जैसे जैसे इसको और कर रहा हूँ यहाँ पे मुझे स्पेस में बहुत ज़्यादा रिपर्स महसूस हो रही है, जिसे देखकर लू फैंग और भी ज़्यादा शौक हो जाती है। और फिर लू फैंग अपने बॉडी को स्विच कर लेता है, फिर मोसा क्लैन की बॉडी वैनिश होके वहाँ पे डार्क रेड आर्मर लू फैंग आ जाता है। लू फैंग जैसे ही अपने अर्थ बॉडी में आता है, लू फैंग को वो सराउंडिंग वाली फीलिंग खत्म हो जाती है और वो सब कुछ नॉर्मल फील करने लगता है जैसा कि मार्स पहले था, और वो वहाँ पे किसी भी स्पेस रिपल्स को फील नहीं कर पाता। और फिर लू फैंग उसके बारे में सोचने लगता है कि ये बहुत ही अच्छा, और वो कहता है कि जब मैंने मोसा क्लैन की डेमन की बॉडी ली थी तो ऐसा लगा था कि जैसे पानी में तैरता हुआ मछली, वो इसी की तरफ फील करवा रहा था। और यहाँ पे वो कहता है कि अगर थ्योरी से माना जाए तो मोसा क्लैन की बॉडी पहले ही नेचुरली फेवर करती है स्पेस ओरिजिन लॉ में, जिसके कारण वो स्पेस ओरिजिन लॉ को बड़ी ही आसानी से सीख सकते हैं और उसकी कॉम्प्रिहेंशन भले ही लो क्यों ना हो, लेकिन यहाँ पे उसकी बॉडी मोसा क्लैन की वजह से उसकी ये ओरिजिन ऑफ स्पेस बहुत ही अच्छे से बढ़ चुकी होती है। ये देख कर लू फैंग भी कहता है ये सिक है, ये तो बहुत ही अच्छा है। तो ये सुनकर बबाता कहती है कि तुम्हें ये कहने की ज़रूरत भी नहीं है, ये स्ट्रॉन्गेस्ट असासिनेशन रेस है इस यूनिवर्स में। यहाँ पे एनर्जी लाइफ फॉर्म्स होती है, फ्लेश होती है, ब्लड लाइफ फॉर्म्स होती है, यहाँ तक कि ऑटोमन लाइफ फॉर्म्स जो कि मेटल लाइफ फॉर्म्स होती है, और यहाँ पे ऐसे ही कई सारे प्लांट लाइफ फॉर्म्स भी मौजूद है। और इन सब में यहाँ पे life forms trillions of races में मौजूद है और इन सब के बीच में एक रिपुटेशन को हासिल करना एक स्ट्रॉन्गेस्ट असासिनेशन के नाम से, क्या तुम्हें सच में लगता है कि ये मजाक है उन मोसा क्लैन के लिए? यहाँ पे वो कहते हैं कि यहाँ पे नेचुरल एबिलिटी जो तुम्हारी क्लोनिंग है यहाँ पे ये एक एबिलिटी लेकिन ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। और अभी के मुताबिक तुम मोसा क्लैन की वजह से यहाँ पे रिपल ऑफ स्पेस को भी फील कर पा रहे हो, जो कि एक नेचुरल कंपोनेंट है इस स्पेस ओरिजिन लॉ की। और जब तुम इसको पूरी तरह से सीख जाओगे तो तुम्हारी इंक्रीजमेंट पे पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और वो कहती है कि इस मोसा क्लैन के बॉडी के बाद तुम्हारी comprehending of space origin law बहुत ही आसान हो जाएगी ह्यूमंस के मुकाबले। और वो कहती है कि मोसा क्लैन डेमन के बाद तुम स्पेस ओरिजिन लॉ के दरवाजे पे आ चुके हो और यहाँ पे तुमने इसको महसूस करना भी स्टार्ट कर दिया। और फिर वो कहती है कि यहाँ पे इसकी पावर की वजह से तुम्हारी परफेक्शन लेवल भी अच्छी हो जाएगी और, और तुम्हारी अटैक भी बहुत ही एक्सट्रीमली स्ट्रांग हो जाएगी। और यहाँ के मोस्ट स्क्वेरी बात इसकी ये है कि यहाँ पे ये क्लैन स्ट्रांग ही नहीं, यहाँ पे सबसे स्ट्रांग में, और तुम्हें ये जानना चाहिए कि ये स्ट्रॉन्गेस्ट असासिनेशन में आते हैं। अब लू फेंग ये सुनकर लंबी सांसें लेता और वो कहता है कि इसी कारण तो यही डैमेज स्किन इस मोसा क्लैन की बहुत ज़्यादा हाई प्राइसेस में बेची जा रही थी। यहाँ पे अगर बात करें कि इस नॉर्मल चेंजेस के मोसा क्लैन में तो उनके मरने के बाद उनकी बॉडी भी नहीं बचती और वो डिसअपियर हो जाती है और उनके पीछे बचता तो है सिर्फ एक क्रिस्टल सैट्रिन जिसमें कि एक डैमेज क्रिस्टल होता है और वहाँ पे तो स्किन भी नहीं बचती। और एक ऐसा कंडीशन जिसमें कि एक स्किन को लाने ये बहुत ज़्यादा रियल है और इसी कारण इसमें ये बहुत ज़्यादा वैल्यूबल है। अब यहाँ पे वैल्यूबल ये इसलिए है क्योंकि उसमें ट्रू स्पेस ओरिजिन लॉ की इनकार्विंग्स बनी हुई होती है जिससे कि कोई भी बंदा स्पेस ओरिजिन लॉ को समझ सकता है। यहाँ पे लू फेंग कहता है कि लेकिन मैं जीनियस बैटल में इसको यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि ऐसा करना वहाँ संभव नहीं है, क्योंकि वहाँ पे मुझे सिर्फ अपने ह्यूमन बॉडी को ही यूज़ करना लाजमी है। तो ये सुनकर बबाता उससे कहती है कि हाँ तुमने सही कहा। और फिर वो कहती है कि अभी अक्टूबर है और यहाँ पे अभी एक साल बाकी है इस फाइनल बैटल को स्टार्ट होने में, और यहाँ पे अभी 1008 यूनिवर्स कंट्री लड़ने वाले इसलिए वो और यहाँ पे वो लू फेंग को सजेस्ट करती है कि तुम्हें इस मोसा क्लैन की बॉडी को अपने उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट के बॉडी को बना लेना चाहिए ताकि तुम एब्सोल्यूट स्पेस के बारे में रिसर्च कर सको और तुम्हारी ट्रेनिंग जो होगी एब्सोल्यूट स्पेस के, तो उसके बाद तुम गोल्डन हॉर्न बीस्ट के कारण उसको अच्छे से अनलीश कर पाओगे। तो यहाँ पे बात ऐसा इसलिए कर रही थी क्योंकि यहाँ पे उस मोसा क्लैन की बॉडी किसी का रूप धारण कर सकती थी और यहाँ पे उसका गोल्डन हॉर्न बीस्ट का बॉडी रूप धारण करना ये कोई मुश्किल बात नहीं थी। अब यहाँ पे बबाता लू फेंग का मेन फोकस उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बॉडी पे करवा रही थी क्योंकि वही तो लू फेंग का मेन बॉडी है, इसी कारण तो लू फेंग इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा है। तो ये सुनकर लू फेंग भी कहता कि हाँ, लू फेंग एक लंबी सांसें भरता और कहता है कि अभी एक साल भी बाकी नहीं है। और अब फिर यहाँ पे लू फेंग बबाता से एक बात पूछता है कि बबाता क्या मैं अपने मोसा क्लैन की बॉडी को ले जाके अपने मास्टर के दिए गए थर्ड बैक अकाउंट को एक्सेस कर सकता हूँ? और यहाँ तो हमें जैसे पता ही है कि यूनमो प्लैनेट ने लू फेंग के लिए थ्री सेपरेट अकाउंट खोल रखे थे, जो कि उनमें से डिस्पल वहाँ के star level, universal level, final domain lord पे उन सबको खोल सकते हैं और उसमें से पैसे एक्वायर कर सकते हैं।
अब यहाँ पे वो तीनों एक्सट्रीमली ह्यूज अमाउंट्स थे जो कि उनमें डिफरेंस था और यहाँ पे एक अकाउंट डोमेन लेवल पे आने के बाद ही मिलता और वैसे भी लू फैंग के टीचर का जो अकाउंट था वो फाइव स्टार था, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसमें कितने सारे पैसे होंगे। तो यहाँ पे जब बबाता ये सुनती है कि मैसा क्लैन की बॉडी को यूज़ करके वो अकाउंट को खुलाना चाहता तो कहती है कि नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। तो ये सुनकर वो लू फैंग कहता है कि पर मेरी मोसा क्लैन की बॉडी तो यूनिवर्सल लेवल टू पे आ चुकी है, तो क्या मैं इसे यूज़ नहीं कर सकता? तो ये सुनकर बबाता कहती है कि नहीं लू फैंग, क्या तुम इसे भूल गए? तुम्हारे टीचर ने जो अकाउंट चोरा है उसमें स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट्स नहीं है, उसमें तुम्हें पर्सनली वहाँ जाना होगा, तुम्हें वहाँ अकाउंट को खुलाना होगा और वहाँ पे जैसे तुम खुलाने जाओगे तो तुम्हारी स्पीड एनर्जी को भी स्कैन किया जाएगा और यहाँ पे तुम्हारी स्पीड एनर्जी यूनिमो प्लैनेट की जैसी होनी चाहिए तभी ये अकाउंट खुलेगा। तो लू फैंग ये सुनकर कहता है कि मोसा क्लैन वो मेरी स्पीड एनर्जी को यूज कर लेगा, वैसे भी ये मेरी बॉडी है तो मेरी स्पीड एनर्जी को तो यूज कर ही सकता। तो बबाता कहती है कि गलत, ये मोसा क्लैन की लाइफ फॉर्म ये true form of life crystal से आती है, इसके अंदर कोई भी स्पीड एनर्जी मौजूद नहीं होती है। तो बताओ तुम अपने स्पीड एनर्जी को कैसे यूज कर सकते हो मोसा क्लैन में रहने के बाद? तो ये सुनकर लू फैंग भी स्टन हो जाता है। अभी के मर्तबा में बताया जाता है कि जितने भी लाइफ फॉर्म्स होते हैं उसमें फ्लेश और ब्लड होता है, जैसे कि ह्यूमंस को ही देख लो या फिर बीस्ट या फिर स्पेस बीस्ट की, उन सब के पास एक ही रास्ता होता है। उन सब के अंदर सोल और स्पीड एनर्जी होता है जो कि उन सब में एक समान होता है, लेकिन यहाँ पे एनर्जी लाइफ फॉर्म्स वो सबकी अलग अलग होती है। लेकिन यहाँ पे मोसा क्लैन उसके पास लाइफ क्रिस्टल मौजूद है, लेकिन उसके पास कोई भी एनर्जी नहीं मौजूद है जो कि स्पीड एनर्जी है। अभी ऐसा ही है जैसा कि हमने ऑटोमन रेस को देखा था जो कि एक लिविंग एआई थी, उन्हें किसी भी स्पीड एनर्जी की कंटेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो एक एआई है तो उनका स्पीड एनर्जी का होना क्या ही मायने रखता। इसी कारण जब यूनिमो प्लैनेट का शिप भी डिस्ट्रॉय हुआ था और यहाँ पे यूनिमो प्लैनेट के मास्टर ह्यूआनबो और उसके अंडाइंग अंडरलिक सारे मारे गए, तो यहाँ पे एक ही सर्वाइव किया था जो कि बबाता थी और वो एक लिविंग एआई थी। और यहाँ पे वो लिविंग एआई होने के कारण ही बच पाई थी। और फिर यहाँ पे हमें बताया जाता है कि लाइफ फॉर्म के बहुत सारे डिफरेंट तरीके होते हैं, यहाँ तक कि उनकी लाइफ स्पैन भी अलग अलग होती है। एक एआई की बात करें जो कि लिविंग एआई होती है, वो अनडाइंग बीइंग भी ना बने फिर भी वो जिंदा रह सकती है, जैसे कि लॉर्ड वू जो कि मिलियंस ऑफ ईयर्स तक फंसा हुआ था फिर भी वो नहीं मरा। और फिर लू फैंग कहता कि डैम, मैंने तो सोचा था। यहाँ पे लू फैंग हेल्पलेस होते हुए कहता है कि ये मुझे सच में डिसअपॉइंट कर रहा है। तो आता कहती है कि बच्चे इतना ज़्यादा लालची मत हो, तुम्हारे पास गोल्डन हॉर्न बीस्ट की बॉडी है जो कि most elite blood line body है जो इस इंटायर यूनिवर्स में मौजूद है। यहाँ तक कि तुम्हारे पास मोसन क्लैन की बॉडी है जो कि strongest assassination in the universe है और तुम्हारे पास इन सारे एडवांटेज भी मौजूद है और तुम अभी भी इन सब के लिए फीलिंग डिसअपॉइंट कर रहे हो। और यहाँ पे वो कहती है कि मैंने तुम जैसा स्टूपिड कभी नहीं देखा है। तो ये सुनकर लू फैंग हंसने लगता है। यहाँ पे लू फैंग के पास गोल्डन हॉर्न बीस्ट और मोसा क्लैन की बॉडी थी जो कि बहुत ज़्यादा रेयर थी इस पूरे यूनिवर्स में, बहुत बहुत ज़्यादा रेयर थी। यहाँ तक कि बहुत सारे अनडाइंग बीइंग ने तो इन्हें एक को भी देखा नहीं होगा। लू फेंग के पास तो दोनों बॉडीज आ गई थी, तो इसी कारण तो लू फेंग इतनी जल्दी प्रोग्रेस कर पाया था और अभी के मर्तबा वो बहुत ज़्यादा एडवांटेज में था। फिर लू फेंग हंसते हुए कहता है कि ठीक है, मैं अपने फ्लाइंग को और भी ज़्यादा प्रैक्टिस करने जा रहा हूँ। फिर लू फेंग एक बीम ऑफ लाइट बन के सेंटर ऑफ मार्स की तरफ बढ़ जाता है और वहाँ पे यूनिवर्सल शिप भी होता है। अभी के मर्तबा वो फिर यूनिवर्सल शिप में जाता है और अभी वो अपने कॉन्शियसनेस को वर्चुअल यूनिवर्स नेटवर्क में जोड़ लेता है। फिर हमें सीन चेंज कर virtual universe black dragon mountain island slaughter house को दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग उस स्लाउटर हाउस में आ चुका होता है। वहाँ पे हमें बबाता को दिखाया जाता है, जहाँ पे वो एक बड़े से मशीनरी फैक्ट्री को ले आती है जो कि लू फेंग के लिए ट्रेनिंग ही था। या फिर वहाँ पे हमें उस फैक्ट्री को दिखाया जाता है जहाँ पे ब्लडी काउंटलेस मशीन ट्रैप्स बिछी हुई होती है, जहाँ पे एक ही नज़र से कोई ये देखकर बता सकता है कि उस पूरे फैक्ट्री में भी नेस्ट भरा हुआ था, जहाँ पे वो डेंसली पैक था और जहाँ पे ऐसे ही कोई केयरलेस घूमता तो वो बड़ी ही आराम से नॉक कर दिया जाता। और यहाँ पे बबाता उससे कहती है कि ये तुम्हारा टेस्ट है first level of ten thousand trade techniques की, जो कि वन ट्रेड मूवमेंट होने वाली है। और यहाँ पे वो कहती है कि तुम्हें, तुम्हें अगर इस three thousand one hundred eighty nine red balls को कैप्चर कर लिया, उसे पकड़ने में कामयाब हो गए तो, तो तुम इस लेवल वन ट्रेड लेवल को पास कर लोगे, लेकिन अगर नहीं किए तो तुम्हें फिर से करना पड़ेगा। तो ये सुनकर लू फेंग कहता है कि ओके मैं समझ गया। यहाँ पे लू फेंग उस रोंगजुन से फेलियर के बाद ये सीख चुका था कि उसने बहुत ज़्यादा स्पीड स्ट्रॉन्गर बनना चाहिए और उसको मेनली फोकस करना चाहिए अपने फ्लाइंग पे। अब यहाँ पे किसी भी आदमी की एक लिमिट होती है, एक तो स्पीड रीडर बन सकता है या तो फाइटर बन सकता है और वो एक ही पे फोकस कर सकता है। और यहाँ पे एक स्पीड रीडर को उसे अपने फ्लाइंग पे भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और यहाँ पे बैटल, बैटल की बात करें तो उसकी अलग टेक्निक होती है, मैजिशियन की बात करें तो उसकी बैटल में टेक्निक्स अलग होती है, जैसे कि सोल इम्प्रिंट जो कि लू फेंग का ही एग्जाम्पल होता है। अब यहाँ पे लू फेंग को कंट्रोल करना है नानसन आर्मेंट्स के नाइन लेवल्स को, जो कि बहुत ही हार्ड वर्क है और इसके लिए, इसके लिए उसको ट्रेनिंग करना पड़ता है। और अब फिर हमें बताया जाता है कि डिफेंस उसकी भी अलग टेक्निक होती है, जैसे कि सोल और वर्ड पगोदा जो कि फिजिकल डिफेंस होती है और इसे आर्मर्स और वेपन्स के लिए यूज किया जाता है ताकि वो खुद को डिफेंड कर सके। और मूवमेंट की बात करें तो मूवमेंट के लिए भी अलग-अलग टेक्निक होती है और हर एक चीज़ के लिए अलग-अलग टेक्निक होती है, फाइटिंग, मूवमेंट, डॉजिंग, हर एक चीज़ के लिए। और अगर बात करें स्पीड रूलर की स्टेपिंग टेक्निक तो उसकी फ्लाइंग टेक्निक्स भी अलग होती है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर यहाँ सबके बारे में बताया जाता है कि ऐसे बहुत सारे टेमिंग बीस्ट पोजीशन होते हैं, इंस्लेविंग होते हैं, उन सब की अलग टेक्निक होती है। यहाँ पे उन सब का बेस्ट टेक्निक यूज़ किया जाता है और यहाँ पे ओरिजिन लॉ को जो यूज़ करते हैं वो बहुत ही कम है। यहाँ पे हमें बताया जाता है कि ऑर्डिनरी मैन इन सब के बारे में जानते नहीं और ऑर्डिनरी मैन तो इन सब के बारे में जानते ही नहीं है। और एक थ्योरी के अनुसार देखा जाए तो इन सब के फुल स्ट्रेंथ को यूज़ करने के लिए ओरिजिन लॉ का होना जरूरी है। यहाँ पे नानसान आर्मेंट्स को अपने फुल स्ट्रेंथ को यूज करना है तो उसे यूज करना होगा ओरिजिन, जो कि ग्रेटेस्ट बैटल एबिलिटीज को रखता है। सोल इम्प्रिंट भी पॉसिबल है, वर्ल्ड पावर भी पॉसिबल है, एब्सोल्यूट स्पेस भी पॉसिबल है और टेन थाउजेंड थ्रेट्स वो भी कैपेबल है। अब यहाँ पे लू फैंग उसके हारने, रोंग जुन के हारने के बाद लू फैंग ने अपने ओपिनियन को बबाता से शेयर किया था और इसके बाद लू फैंग ने अपने लिए level five speed weapon dark cloud shuttle को चूज किया था, जो कि वही स्पीड फ्लाइंग टेक्निक होती है टेन थाउजेंड थ्रेट्स की और ये वही यूनमो प्लांट मास्टर की पावरफुल स्पीड टेक्निक की एक टेक्निक होती है। और यहाँ पे जो लू फैंग ने वो चूज की होती है वो लू फैंग के यूनमो प्लांट के मास्टर से थोड़ी अलग होती, क्योंकि उनके पावर डिफरेंस बहुत ज़्यादा अलग थी। इसी कारण लू फैंग ने उनसे थोड़ा सा अलग चूज किया था। और बात करें इस टेन थाउजेंड थ्रेट्स को यूज करना तो बहुत सारे अनडाइंग बीइंग इसको पहले से ही जानते थे। या फिर लू फैंग उस टेन थाउजेंड ट्रेड टेक्निक्स के बारे में पूछता है या फिर यहाँ पे लू फैंग कहता है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये एब्सोल्यूट स्पेस इस टेन थाउजेंड ट्रेड टेक्निक्स के ही सिमिलर लग रहा है। तो ये सुनकर बबाता कहती है कि हाँ ये सिमिलर ही है और वो कहती है कि तुम्हारी एब्सोल्यूट स्पेस ट्रेनिंग ये सेकंड लेवल की है जिसमें कि इन्फिनाइट चेंजेस है और ये तुम्हारी टेन थाउजेंड ट्रेड्स की फाइनल लेवल है। और अगर कहा जाए तो इसकी टेन थाउजेंड एक्चुअली ये हायर लेवल है टेलीपोर्टेशन की और यहाँ पे कोई भी इस मेथड को नहीं जानता, इसलिए ये इतना ज़्यादा रेयर है। और यहाँ पे वो कहती है कि यहाँ पे जो एब्सोल्यूट स्पेस है वो तीन लेवल में बटा हुआ है, जहाँ पे लेवल वन है आर्क लाइट और यहाँ पे वो कहती है कि लेवल टू यहाँ पे इन्फिनाइट चेंजेस है, वहीं पे लेवल थ्री टेलीपोर्टेशन है। ये सभी एब्सोल्यूट स्पेस के अंदर आती है और गोल्डन हॉर्न बीस्ट की ये टेक्निक होती है। और यहाँ पे वो कहती है कि टेन थाउजेंड ट्रेड टेक्निक्स वो भी तीन लेवल में सेपरेट है। वो कहती है कि फर्स्ट लेवल वन ट्रेड होती है जो कि एब्सोल्यूट स्पेस के फर्स्ट लेवल आर्क लाइट के सिमिलर ही है। और बात करें सेकंड लेवल की तो वो नाइन ट्रेड से और थर्ड लेवल की तो वो हंड्रेड ट्रेड से। और अगर बात करें थर्ड लेवल थाउजेंड ट्रेड्स की तो ये कंपेयर होता है एब्सोल्यूट स्पेस इन्फिनाइट चेंजेस के जैसे, जो कि सेकंड लेवल होता है एब्सोल्यूट स्पेस की। और अगर कहा जाए तो ये टेलीपोर्टेशन का एक हायर लेवल है। और आप फिर लू फैंग को वो सारी चीजें समझाती है और आप फिर लू फैंग कहता है ठीक है। और फिर लू फैंग फिर से अपने ट्रेनिंग पे ध्यान देने लगता है। तभी वहां पर एक स्टील वायर लू फैंग के बैक में टच हो जाता है, जिसके कारण वो इस मैच को हार जाता है। लू फैंग चिल्लाते हुए कहती है फेलियर, फिर से हार गए तुम। और यहाँ पे लू फैंग के चारों तरफ से वो सारी चीजें हट जाती है और फिर से वहाँ पे आ जाती है। लू फैंग कहता है कि मैं, मैं अगर मोसा क्लैन की बॉडी को यूज करूँ तो साथ तो मैं उसे आराम से डॉज कर सकता हूँ। तो बबाता कहती है कि पहली बात मैं तुम्हें एक सजेशन देना चाहती हूँ और वो कहती है कि पहली बात वर्च यूनिवर्स कंपनी सभी को एक समान बॉडी देती है और दूसरी बात मोसा क्लैन एक एनर्जी लाइफ फॉर्म है ना कि ह्यूमन, ये तुम्हारी इस जीनियस बैटल में कभी पार्टिसिपेट नहीं कर। और वो कहती है कि मैं तुम्हें एक सजेशन देती हूँ कि तुम रियलिटी में आओ और अपने मोसा क्लैन को गोल्डन हॉर्न बीस्ट के ट्रेनिंग को एब्सोल्यूट स्पेस को ट्रेनिंग में डाल दो। और यहाँ पे लूफेंग कहता है ठीक है। और फिर हमें सीन चेंज के मार्स का सरफेस दिखाया जाता है जहाँ पे लूफेंग अपने रेड स्टैंडर्ड स्टॉर्म में खड़ा हुआ होता है और यहाँ पे वो अपने बॉडी में से एनर्जी निकालता है, वो ट्रांसफॉर्म होके उस गोल्डन हॉर्न बीस्ट में बदल जाता है। और अभी के मर्तबा वो मोसा क्लैन को यूज कर रहा होता है और वो सिंपली जब ट्रांसफॉर्म होता है तो वो गोल्डन हॉर्न बीस्ट की तरफ दिखता है, वो अभी 12 मीटर लॉन्ग ही होता है और ये सिमिलर होता है किसी भी गोल्डन हॉर्न बीस्ट के बच्चे के जैसा। और यहाँ पे वो ब्लैक क्रिस्टल जिसमें कि 10,081 सरफेस होती है, जिसमें कि कम्प्लेक्स गोल्डन इनकार्विंग्स होती है, वो उसी में स्पेस में मिलने लगती है। और यहाँ पे लूफेंग जैसे ही उस बॉडी को पोजेस करता है वो कहता है कि ये फीलिंग ये फीलिंग तो बहुत अच्छा। और लूफेंग वहाँ देखता है कि उस लिटिल गोल्डन हॉर्न बीस्ट की आइज बहुत ही एक्साइटेड है। वहाँ पे लूफेंग बड़ी ही आसानी से लिपर्स को महसूस कर पा होता है इस स्पेस में। और यहाँ पे लूफेंग वहाँ पे अपनी ट्रेनिंग शुरू करता है। लूफेंग जैसे ही वहाँ पे अपने इंस्ट्रक्शन के मुताबिक एब्सोल्यूट स्पेस को स्टार्ट करता है, उसकी स्केल्ड विंग्स, क्लाउड टेल्स वो सारी यूज होने लगती है। और वहाँ पे तभी दिखाया जाता है कि दो गोल्डन हॉर्न बेस्ट, तीन चार पाँच और ऐसे ही होते होते नाइन गोल्डन हॉर्न बेस्ट बन चुका हो। और यहाँ पे लूफेंग कहता है कि मैं मैं जब ह्यूमन फॉर्म में था तो मैं इसे फाइव ही इमेजेस बन पा रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने गोल्डन हॉर्न बेस्ट की बॉडी को यूज किया वहाँ पे मैं अपने नाइन इमेजेस को प्रोड्यूस कर पा रहा हूँ, ये तो बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे फिर ये सब करने के बाद लूफेंग अपने आप को ट्रेनिंग ऑफ एब्सोल्यूट स्पेस में झोंक देता है और यहाँ पे वो अपने स्पेस ओरिजिन लाव को आराम से सीखने लगता है और ऐसे ही करके दिन ब दिन पास होने लगते हैं। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। क्या लूफेंग आने वाले सारे मैचेस में जीत कर नंबर वन पोजीशन में आ पाएगा या फिर नहीं, आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताना।